बच्चों, ये क्वेश्चन को अभी तुरंत याद करो, सब काम छोड़ करके सबसे पहले इस क्वेश्चन को याद करो बच्चों। आपका प्रश्न है, ओम का नियम लिखिए। ओम का नियम से आप क्या समझते हो, ओम का नियम क्या है? ठीक है, ओम का नियम किसे कहते हैं? कक्षा दसवीं अर्धवार्षिक परीक्षा एक दिसंबर 2021 आपका जो पेपर है उसमें बच्चों ये प्रश्न आपका, अब गारंटी नहीं लूंगा बच्चों, लेकिन जो पेपर वायरल हो रहा है उसमें वो मुझे असली लग रहा है, और वो पेपर जो है जो वायरल हुआ है बच्चों, वो पेपर अगर कल फंस गया तो उसमें प्रश्न आपको देखने को जरूर मिलेगा। ओम का नियम लिखिए, ओम का नियम किसे कहते हैं? ठीक है, ओम का नियम किसे कहते हैं? यह अध्याय तेरह का आपका प्रश्न है, अध्याय तेरह, सॉरी अध्याय, हाँ अध्याय तेरह का आपका प्रश्न है, विद्युत वाले पार्ट का आपका प्रश्न है। ओम का नियम, <clears throat> ओम का नियम क्या होता है समझिए। ओम का नियम किसी बंद परिपथ में संयोजित चालक में, किसी बंद परिपथ में, आप देख सकते हो बंद परिपथ, मैंने एक यहाँ पर बंद परिपथ ले लिया, यहाँ पर एक बैटरी लगी है, ये इसका, ये इसका प्लस चार्ज है और ये हो गया बैटरी का माइनस चार्ज, और यहाँ पर हमने एक लगा दी बटन, हमने क्या लगा दिए, बटन लगा दिए, और यहाँ पर एक ही तार है, यहाँ पर आपका ए बी एक तार लगा हुआ है, ए बी यहाँ पर एक तार लगा हुआ है, और जहाँ पर एक बल्ब लगा हुआ है, ठीक है, एक क्या लगा हुआ है, बल्ब लगा हुआ है, ठीक है। तो एक प्रकार के बंद परिपथ, यहाँ से धारा बह करके आ रही है और बल्ब को जला करके फिर यहाँ से जो विद्युत धारा जो करंट है वो वापस यहाँ पर वापस आ जा रही है। तो धारा निकली यहाँ से, ये घूम करके गई, इसको जगमग करी और फिर वापस यहीं पर ये धारा आ गई। इसको हम बोलेंगे बंद परिपथ। इसको क्या कहेंगे बच्चों, हम बंद परिपथ कहेंगे। तो किसी बंद परिपथ में, किसमें, किसी बंद परिपथ में, ये एक प्रकार का आपका बंद परिपथ है। क्या आपका एक प्रकार का बंद परिपथ है? किसी बंद, किसी बंद परिपथ में संयोजित चालक में, संयोजित चालक का मतलब होता है किसी बंद परिपथ में, इसमें संयोजित चालक में, ये जो चालक है संयोजित है मतलब पूरा अच्छे से बंधा हुआ है। चालक किसको बोलेंगे? ये ए बी एक चालक है, चालक, चालक हम बोलेंगे तार को, जिसमें विद्युत धारा बहती है उसको हम तार कहेंगे। संयोजित चालक में ये ए बी यहां पर संयोजित चालक है, एक तार, ए बी एक तार है, इसको हम संयोजित चालक कहेंगे, है ना। फिर से मेरे साथ बोलिए, किसी बंद परिपथ में, बोलो मेरे साथ, बोलो चिल्ला चिल्ला के बोलो, किस बंद, बोलो बच्चों, किसी बंद परिपथ में, अरे बोलना पड़ेगा, तुम बोल नहीं रहे हो, बोलो, किसी बंद परिपथ में, किसी बंद परिपथ में, किसी बंद परिपथ में, किसी बंद परिपथ में, बोलो बच्चों, किसी बंद। पढ़ाई में यदि आपको कोई भी कॉन्सेप्ट समझना है, आपका कोई भी डाउट हो, बोर्ड एग्जाम जेई नीट के लिए सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है फिलो एप्लीकेशन। आप इसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। इसमें आपको भारत देश के बेस्ट टीचर आपको इसमें समझाएंगे। किसी भी क्वेश्चन की आप इसमें फ़ोटो खींचिए और फ़ोटो खींचने के बाद आपको उसका तुरंत वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, जो कि पूरे भारत देश के बेस्ट टीचर के माध्यम से आपको मिलेगा। तो अभी जाइए और डाउनलोड कीजिए।
बंद परिपथ में संयोजित चालक में, संयोजित चालक में, है ना, ठीक है, ये चालक यहाँ पर ए भी जुड़ा हुआ है संयोजित चालक में। यदि चालक तार की भौतिक परिस्थितियां अपरिवर्तित रहे, मतलब तार जैसा था वैसा का वैसा ही रहे, तार की लंबाई, तार उतनी, तार की लंब, भौतिक परिस्थिति मतलब तार की जितनी लंबाई है वो उतनी की उतनी रहे, तार की मोटाई भी उतनी की उतनी रहे, है ना, ठीक है, ठीक है। किसी बंद परिपथ में संयोजित चालक में जिसकी भौतिक परिस्थितियां अपरिवर्तित रहती हो, फिर से मेरे साथ बोलिए, किसी बंद परिपथ में संयोजित चालक में जिसकी भौतिक परिस्थितियां अपरिवर्तित रहती हो, बोलिए, जिसकी भौतिक परिस्थितियां मतलब इस तार की भौतिक परिस्थितियां, तार की लंबाई चौड़ाई सब अपरिवर्तित रहती हो, है ना, है ना, किसी बंद परिपथ में संयोजित चालक में जिसकी भौतिक परिस्थितियां अपरिवर्तित रहती हो, है ना, अपरिवर्तित रहती हो, विद्युत धारा प्रवाहित की जाए, यदि ऐसे चालक में इस तार ए बी में अगर विद्युत धारा आई प्रवाहित की जाए, क्या प्रवाहित की जाए, विद्युत धारा प्रवाहित की जाए, है ना, इस चालक में विद्युत धारा प्रवाहित की जाए, है ना, किसी बंद परिपथ में संयोजित चालक में जिसकी भौतिक परिस्थितियां अपरिवर्तित रहती हो, अगर इस चालक में विद्युत धारा आई प्रवाहित की जाए, अगर इसमें विद्युत धारा प्रवाहित की जाए, विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो उसके सिरों के मध्य विभवांतर, तो इस चालक के सिरों के मध्य विभवांतर, तो इसको सिरों के मध्य विभवांतर भी, तो इस चालक के सिरों के मध्य विभवांतर, इसका और इसका विभव का अंतर, विभवांतर मतलब वोल्टेज है ना, तो चालक के सिरों के मध्य का विभवांतर भी, चालक के सिरों के मध्य का विभवांतर भी, विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो उसके सिरों के मध्य विभवांतर भी और उसमें प्रवाहित धारा और उसमें प्रवाहित विद्युत धारा की तीव्रता, और देखो तो इसमें, तो इस चालक तार में प्रवाहित, तो इस चालक के सिरों के मध्य का विभवांतर भी और चालक में प्रवाहित, इस चालक में प्रवाहित विद्युत धारा आई, चालक के सिरों के मध्य का विभवांतर भी और चालक में प्रवाहित विद्युत धारा की तीव्रता आई का, इन दोनों का जो अनुपात होता है, अनुपात मतलब बटा, विभवांतर भी और धारा आई दोनों का जो अनुपात होता है वो एक स्थिरांक होता है, जिसे चालक का प्रतिरोध आर कहते हैं, जिसे चालक का प्रतिरोध आर कहा जाता है। विभवांतर और धारा आई का जो अनुपात होता है वो एक स्थिरांक होता है, जिसे चालक का प्रतिरोध आर कहते हैं, और यही आपका ओम का नियम होता है। यही आपका क्या होता है, ओम का नियम होता है। ओम का नियम, किसी बंद परिपथ में संयोजित चालक में, ठीक है, जिसकी भौतिक परिस्थितियां अपरिवर्तित रहती हो, अगर उस चालक में विद्युत धारा करंट बहाया जाए तो चालक के सिरों के मध्य का विभवांतर भी, चालक के सिरों के मध्य का विभवांतर भी और उसमें प्रवाहित विद्युत धारा की तीव्रता आई और उसमें प्रवाहित विद्युत धारा की तीव्रता आई में एक निश्चित अनुपात होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो विभवांतर भी और धारा आई दोनों में एक निश्चित अनुपात होता है, है ना। और यह अनुपात क्या होता है, आर के बराबर होता है, ठीक है। और इसे आर को, जिसे विद्युत प्रतिरोध आर कहते हैं, जिसे विद्युत प्रतिरोध आर कहते हैं, ठीक है। तो V यानी विभवांतर और I यानी विद्युत धारा बराबर होता है स्थिरांक के, जिसे विद्युत प्रतिरोध कहते हैं। बच्चों इस क्वेश्चन को याद कर लीजिए, यह अध्याय तेरह का प्रश्न है, अध्याय तेरह का मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है बच्चों। पेपर में आएगा या नहीं आएगा इसकी गारंटी मैं नहीं लेता, क्योंकि कल को पेपर में नहीं आएगा तो तुम लोग फिर मेरी छाती छोलोगे और फिर तुम लोग मेरे को उल्टे सीधे कमेंट करोगे, भैया आपने याद करने के लिए बोले थे, भैया मेरा काम पढ़ाने का है, मैंने आपको पढ़ा दिया, ठीक है। आप इसको तैयार करना करो, नहीं करना भाड़ में जाओ।